हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और जैसा कि आपने पिछले वीडियोज़ के अंदर पढ़ा था, फिफ्टीन का जो चैप्टर था उसमें फोर्टीन क्वेश्चंस तक हमने अच्छे तरीके से पढ़े थे। आइए हम फिफ्टीन नंबर का जो क्वेश्चन है वो देखने की कोशिश करते हैं। फिफ्टीन नंबर का जो क्वेश्चन है वो बच्चों क्या कहते हैं, five card is the ten jack queen king and ace of diamonds. यानी कि आपके पास में फाइव कार्ड्स हैं डायमंड्स के, उसमें अलग-अलग प्रकार के दे रखे हैं, जैसे ten jack queen king and ace are well shuffled with their face downwards. उनका फेस नीचे की तरफ करके उनको सेफल्ड किया जाता है। कहता है one card is then picked up at random, उनमें से एक कार्ड को पिक्ड किया जाता है और पूछता है फर्स्ट पॉइंट के अंदर कि what is the probability that the card is the queen, कि उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि वो कार्ड क्वीन होगा। आइए हम क्वेश्चंस के सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। सॉल्यूशन में सबसे पहले आप लिखेंगे कि नंबर ऑफ कार्ड्स आपके पास में कितने हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे आप number of cards, number of cards. तो नंबर ऑफ कार्ड्स आपके पास में है फाइव, और कौन कौन से हैं वो यहाँ पे लिख दीजिएगा, ten jack queen king and ace. ये आपके पास में फाइव कार्ड्स हैं और इन्हीं फाइव कार्ड्स में से एक कार्ड को पिक किया जाता है, वो कौन सा है आपको बताने हैं कि what is the probability that the card is the queen. तो क्वीन होने की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम formula PE of card that will be queen, और उसका फार्मूला जो है वो लिखेंगे जैसे हमने पिछले वीडियोज के अंदर देखा था। फार्मूला जो होता है हमारा है number of possible outcomes, number of possible outcomes upon में total number of outcomes, total number of outcomes. तो देखिए नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स यानी कि क्वीन होने की प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है आपसे, तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स कितने हैं क्वीन के, वन, और टोटल जो है आपके पास में वो कितने हैं बच्चे, फाइव। तो क्या आंसर हो जाएगा आपका वन बाय फाइव। सेकंड पॉइंट देखिए, सेकंड पॉइंट में कहता है if the queen is down and put aside, queen आपने निकाली है उसको अलग साइड में रख दिया है, उसको अलग साइड में रखने के बाद आपके पास में टोटल जो कार्ड्स हैं वो आपके पास रह जाएंगे 4। What is the probability that the second card picked up is an egg, यानी कि एक होने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो वही लिखेंगे यहाँ पे PE of an egg, PE of an egg, formula वही लिखेंगे, number of possible outcomes upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। तो पॉसिबल आउटकम्स एग के क्या हो जाएंगे 1, और सेकंड में आपके पास में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स हो जाएंगे 4, क्योंकि आपको क्वीन आपने निकाली थी उसको दूसरी साइड में रख दिया था आपने। इसी में सेकंड पॉइंट जो कहता है एक क्वीन, कि क्वीन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो देखिए सेकंड पार्ट में हमने क्वीन की प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है और क्वीन हमारे पास है ही नहीं, तो यानी कि not happening outcomes हमारे पास है और उसकी प्रोबेबिलिटी आपकी क्या होगी 0। तो यानी कि बी पार्ट में हमारी पीई ऑफ क्वीन क्या होगा 0/4, और 0/4 का मतलब है आपका 0, तो यानी सेकंड पॉइंट के सेकंड पार्ट का आंसर हो जाएगा आपका 0। आइए हम देखते हैं next. 12 defective pens are accidentally mixed with 132 good ones, मतलब 12 खराब पेन हैं और वो क्या होते हैं 132 अच्छे पेनों के अंदर मिक्स हो जाते हैं। It is not possible to just look at a pen and tell whether और not it is defective. मतलब कहने का मतलब है कि उनको हम देख करके ये नहीं बता सकते कि उनमें से कौन सा पेन अच्छा है और कौन सा पेन खराब है। आगे क्या कहता है, one pen is taken out at random from the slot, उनमें से एक पेन को बाहर निकाल लिया जाता है। Determine the probability that the pen taken out it is a good pen, उनमें से कोई पेन बाहर निकाला जाता है उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि वो पेन एक गुड पेन होगा। तो आइए हम सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले हमारे पास में जो जो चीज़ें दे रखी हैं उनके बारे में लिखेंगे। तो हमारे पास में डिफेक्टिव पेन्स कितने हैं वो लिख लीजिए। तो यहाँ लिखते हैं हम number of defective pens, number of defective pen कितना है हमारे पास में 12, और गुड पेन कितने हैं वो लिख लीजिए। तो यहाँ लिखते हैं number of good pens, number of good pen, तो वो हो जाते हैं हमारे पास में 132। और हम करते हैं कि टोटल पेन हमारे पास में कितने हैं, तो हम लिखते हैं टोटल पेन्स। तो टोटल पेन्स आपके पास में कितने हैं 132 plus 12 is equal to 144।
ठीक है, आपके पास में 144 जो टोटल पेन्स हो गए, मतलब ये आपके पास में टोटल पॉसिबिलिटीज आउटकम्स हो गए, यानी कि टोटल जो आउटकम्स आपके पास में है वो हो गए हैं। अब कहता है कि one pen is taken out at random from this lot, determine the probability that the pen taken out is good ones, यानी कि उनमें से अच्छा पेन होने की प्रोबेबिलिटी बतानी है। तो यहाँ लिखेंगे हम PE ऑफ गुड पेन्स, तो वही हमारा फार्मूला लिखेंगे, number of possible outcomes, number of possible outcomes upon में टोटल आउटकम्स। तो सबसे पहले तो अच्छा होने की प्रोबेबिलिटी पूछ रहा है ना, तो अच्छे पेन कितने हैं वो देख लीजिए। तो अच्छे पेन बताइए, अच्छे पेन कितने हैं, गुड पेन आपके पास में है 132। तो यहाँ पे जो आपके नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम हो जाएंगे 132, और आपके पास में टोटल आउटकम्स यानी कि टोटल पेन कितने हैं, क्योंकि पेन निकालेगा तो वो सारों में से निकालेगा, ये नहीं कि अच्छों में से निकालेगा या आपके खराब में से निकालेगा, तो सारे के सारे मिक्स हैं उसमें से एक पेन निकालेगा तो वो अच्छा आएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी बतानी है। तो टोटल हो जाएंगे 144, और 144 आपके अपॉन में है तो इनको काट लीजिएगा। टू, टू से हम करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू से टू सेवन जा फोर्टीन, टू टू जा फोर, और टू से फिर टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व। तो इस तरीके से हमारा जो आंसर आता है वो आता है 33 अपॉन में 36। तो आइए हम देखते हैं next question. A lot of 20 bulb contain 4 defective ones, one bulb is drawn at random from the lot. देखिए हमने पिछला क्वेश्चन जो किया था उसी क्वेश्चन के ऊपर डिपेंडेड ये क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है उस क्वेश्चन में। कहता है यहाँ पे ए लॉट ऑफ 20 बल्ब, मतलब आपके पास में 20 बल्ब्स हैं, कंटेन्स 4 डिफेक्टिव वंस, उसी में से 4 डिफेक्टिव हैं यानी कि खराब हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखते हैं कि number of bulb, number of bulb कितने हैं आपके पास में 20, और आपके पास में डिफेक्टिव कितने हैं वो लिख लीजिए यहाँ पे। डिफेक्टिव बल्ब आपके पास में है 4। अब देखिए यहाँ पे आपके पास में 4 तो डिफेक्टिव हैं, तो आपके पास में 16 जो बच गए हैं वो क्या हैं, गुड। तो number of good bulb, number of good bulb is equal to क्या हो जाएगा, 20 माइनस 4 is equal to 16। आप ध्यान देना है ये डिफेक्टिव है, ये डिफेक्टिव नहीं है, not defective या डिफेक्टिव, ये बात को समझने की कोशिश करना। अब क्या कहता है कि what is the probability that this bulb is defective, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि वो बल्ब एक डिफेक्टिव होगा। तो यहां पे लिखेंगे हम पीई ऑफ डिफेक्टिव बल्ब, PE of defective bulb. तो फार्मूला हमारा वही number of possible outcomes upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। तो नंबर ऑफ डिफेक्टिव आपके बल्ब कितने हैं, डिफेक्टिव बल्ब आपके पास में 4 हैं, तो 4 नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स हो जाएगा। और टोटल आपके पास में आउटकम्स कितने हैं, 20, तो 4 अपॉन में 20। तो आपको इसको डेट डिडक्ट करेंगे तो हम हो जाएगा हमारा आंसर 1/5। फर्स्ट पॉइंट का जो आंसर है वो हो जाएगा 1/5। सेकंड पॉइंट देखते हैं, suppose the bulb drawn in, मान लीजिए कि आपने जो बल्ब निकाला है is not defective, वो डिफेक्टिव नहीं है। अब डिफेक्टिव नहीं है तो इसका मतलब अच्छा है, आपने उसको बाहर निकाल लिया है। एंड is not replaced, और उसको एक दूसरे के साथ स्थानांतरित नहीं किया गया है कि भाई डिफेक्टिव हमारा आया है तो उसके, अ, जो डिफेक्टिव है उसके साथ रिप्लेस कर दें, ऐसा कुछ नहीं किया गया है। नॉट डिफेक्टिव है उसको निकाला, उसको हमने अलग रख दिया है। Now one bulb is drawn at random, कहता है अब एक बल्ब और निकालेंगे फ्रॉम the rest, जो बचे हुए आपके पास में बल्ब हैं उनमें से। तो सबसे पहली बात यही होगी कि आपके पास में रेस्ट बल्ब कितने हैं। तो सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे number of rest bulb, number of rest bulb, यानी कि बचे हुए बल्ब कितने हैं। तो 20 बल्ब थे, एक आपने इसमें से निकाल लिया है तो आपके पास में बल्ब हो गए हैं 19। अब आपके पास में दो चीज़ें यहाँ पे रहेंगी, डिफेक्टिव और not defective. तो अब यहाँ पे देखिएगा कि the bulb is not defective, मतलब वो डिफेक्टिव नहीं है, तो बल्ब कौन सा था फिर, अच्छा था। तो यहाँ पे लिखेंगे नंबर ऑफ गुड बल्ब। तो नंबर ऑफ गुड बल्ब जो है आपके पास में कितने बचेंगे, देखो 16 थे, उसमें से एक बाहर निकल गया है तो आपके पास में हो गए 15 है। तो इस पार्ट में ध्यान रखना है number of possible good one की या not defective की पॉसिबिलिटीज कितनी है, 15, और टोटल आपके पास में हो जाएंगे 19। क्या पूछता है, one bulb is down at random from the rest, what is the probability that this bulb is not defective. उस बल्ब की प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि वो not defective है। तो यहाँ पे हम हमारा जो फॉर्मूला है वही लिखेंगे हम, PE of not defective. तो आपको मैंने बताया था फॉर्मूला क्या होता है, number of possible outcomes upon में टोटल आउटकम्स। तो number of possible outcomes not defective, तो यहीं पे हमने लिखा था not defective मतलब गुड, तो कितना हो जाएगा 15, और टोटल आपके कितने हो जाएंगे 19। तो 15 बाय 19 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन को अच्छे से समझना है। सेकंड जो पॉइंट है उसमें आपको थोड़ा सा घुमाने की कोशिश की है। यहाँ पे देखिएगा is not defective भी दे देता है, डिफेक्टिव भी दे देता है, गुड दे देता है। तो not defective मतलब गुड और डिफेक्टिव मतलब जो है गुड नहीं है। तो आइए हम देखते हैं next question. A box contain 90 disc which are numbered from 1 to 90। एक डिस्क है आपके पास में और उस डिस्क के ऊपर 1 से लेकर के 19 तक काउंटिंग लिखी हुई है।
ठीक है। If one disc is drawn at random from the box, मतलब जो डिस्क हैं उसमें 1 से 90 तक जो काउंटिंग लिखी हुई है उसमें से एक डिस्क को बाहर निकाल लिया जाता है। Find the probability that it bears, मतलब उसकी प्रोबेबिलिटी दिखाओ कि वो नंबर शो होगा। ए टू डिजिट नंबर, मतलब एक टू डिजिट मतलब दो अंकों की संख्याएँ उसके ऊपर लिखी होंगी। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि जो आपके पास नंबरिंग लिखा हुआ है उसमें 1 डिजिट के कितने नंबर हैं, 2 डिजिट्स वाले कितने हैं, 3 डिजिट्स वाले कितने हैं, परफेक्ट नंबर कितने हैं, मतलब किससे कौन-कौन से डिवाइड होने वाले हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो आइए हम सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। तो सॉल्यूशन में आप लिखेंगे कि जो नंबर है हमारे वो लिखेंगे, तो नंबर ऑन डिस्क, तो जो नंबर है आपके वो है 1 से लेकर के 19 तक, 1 2 3 4 और कहाँ तक हैं बच्चों, 19 तक हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि टोटल जो नंबर है वो आपके 90 हैं। अब इसमें से 2 डिजिट्स वाले कितने हैं, 1 डिजिट्स वाले कितने हैं, वो अलग-अलग, क्योंकि क्वेश्चन में पूछेगा a 2 digit number, a perfect square number, a number is divisible by 5, यानी कि हर चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ए 2 डिजिट नंबर आपसे पूछ रहा है कि 2 डिजिट्स वाले, तो आप बताइए बच्चों 2 डिजिट्स वाले जो नंबर है वो कहाँ से स्टार्ट होते हैं। तो 1 से जब हम स्टार्ट करते हैं तो 10 नंबर पे जब हम जाते हैं तो 2 डिजिट्स आने स्टार्ट हो जाती है और 2 डिजिट्स से लेकर के 99 तक जाती हैं, लेकिन हमें तो 90 तक चाहिए। तो यानी कि हमारे पास में लिखेंगे number of, number of 2 digit number, number of 2 digit number, यानी कि दो अंकों की संख्याओं वाले जो अंक हैं उनकी संख्या कितनी है। तो देखिए टोटल आपके पास में 90 हैं और आपसे 1 से लेकर के 9 तक 1 डिजिट के हैं, तो यानी कि टोटल 9 जो है वो 1 डिजिट के हैं और 90 में से अगर हम 9 को माइनस कर दें तो आपके पास में बचेंगे 81 जो 2 डिजिट के होंगे। तो नंबर ऑफ 2 डिजिट्स नंबर कितना हो जाएगा, 81। और आपके पास पूछ रहा है a number of 2 digits, यानी कि यहाँ पे लिखेंगे a P E of 2 digit number, P E of 2 digit number. तो वही हमारा फार्मूला क्या होगा, number of possible outcomes upon में टोटल आउटकम्स। तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स आपने निकाला है वो कितने हैं, 81, और टोटल आपके पास में कितने हैं बच्चों, 90। 9 से इसको डिडक्ट कर दीजिएगा, 9 9 जा 81 और 9 10 जा 90, तो आपका 9 बाई 10 आंसर आ जाएगा।
सेकंड जो पॉइंट है वो देखिएगा, a perfect square number. Perfect square number का मतलब है कि उस नंबर की पूरी पूरी मतलब वर्गमूल निकल सके। कहने का मतलब है जिसका परफेक्ट स्क्वायर हो, जैसे वन है वो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, फोर है परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, नाइन है परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, मतलब वो नंबर जो किसी के स्क्वायर हों। तो ए परफेक्ट स्क्वायर नंबर, तो यहाँ पे लिखेंगे सेकंड पार्ट में number of perfect square number, number of perfect square number. तो देखिए परफेक्ट स्क्वायर नंबर जो है जिसका स्क्वायर है, जैसे वन का स्क्वायर वन है, टू का स्क्वायर फोर है, तो फोर जो है वो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, थ्री का स्क्वायर नाइन है, नाइन एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। इस तरीके से आप जो हर संख्या है उसका स्क्वायर लेते चलिए, सिक्स थर्टी सिक्स हो जाएगा, forty nine, sixty four, eighty one. अब देखिए वन से लेकर के नाइन तक का जो नंबर उनके स्क्वायर है वो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। जब हम टेन पे जाएंगे तो वो हंड्रेड हो जाएगा, लेकिन हंड्रेड नाइन्टी से अब वो चला जाएगा। हमें तो वन से लेकर के नाइन्टी तक के बीच में परफेक्ट, परफेक्ट स्क्वायर नंबर चाहिए, तो वो कितने हैं देखिए थ्री टू फाइव टू सेवन और टू नाइन। तो आपके पास में टोटल जो नंबर है वो कितने हो जाएंगे बच्चों, ये वाले जो नंबर है वो आपके पास हो जाएंगे नाइन। तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स कितने हो जाएंगे नाइन। तो यहाँ पे लिखेंगे P E of perfect square number, PE of perfect square number. तो बच्चों वही फार्मूला हमारा, number of possible outcomes upon में टोटल आउटकम्स, तो नाइन अपॉन में टोटल हो जाएगा नाइन टी। तो नाइन वन जा नाइन, नाइन टेन जा नाइन्टी, तो वन अपॉन में टेन, ये हो जाएगा आपके पास में परफेक्ट स्क्वायर नंबर। उसके बाद बोल रहा है कि a number is divisible by five, कि वो नंबर जो फाइव से डिवाइड होते हैं। तो वन से लेकर के नाइन्टी तक देख लीजिए कि जो फाइव की टेबल में आते हैं। तो थर्ड जो पॉइंट आप करेंगे उसमें देख लीजिएगा number of numbers which is divisible by five. तो फाइव से डिवाइड होने वाले वन और नाइन्टी के बीच में फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, इस तरीके से आप चलेंगे तो लास्ट नाइन्टी होगा। तो ये जो हमारे है वो टोटल नंबर कितने होंगे, तो ये देख लीजिएगा कि नाइनटीन को हम फाइव से डिवाइड करके देख लेते हैं। तो नाइनटीन को जब हम फाइव से डिवाइड करके देखेंगे तो एटीन जो नंबर हैं वो हमारे ऐसे इतने नंबर होंगे जो फाइव से डिवाइड होंगे। तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स आपके कितने हो जाएंगे बच्चे, एटीन, और टोटल आपके पास हो जाएंगे नाइन्टी। तो एटीन अपॉन में नाइन्टी, तो इसको डिडक्ट करेंगे तो एटीन वन जा एटीन और एटीन फाइव जा नाइन्टी, तो ये आपका वन बाई फाइव आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। आइए देखते हैं। Has a die whose six faces shows the letter as given below. मतलब एक स्टूडेंट है, एक बच्चा है, उसके पास में एक डाई है। अब डाई के बारे में आप सुना होगा, लॉकडाउन है, अच्छे प्रकार से घर पे आप खेल रहे होंगे लूडो। तो लूडो के अंदर जो हमारा जो गीटी बोलते हैं जिसे आप, उसके ऊपर वन से सिक्स तक आपके नंबरिंग लिखे होते हैं और आप इंतज़ार कर रहे होते हैं कि कब हमारा सिक्स नंबर आए। तो वही एक पासा यहाँ पे एक डाई के बारे में एक बच्चा बात कर रहा है कि उसके ऊपर लिखा हुआ है ए बी सी डी ई और ए, और वहाँ पे आप वाले पे लिखा होता है one two three four five six, या फिर उसके ऊपर हमारे सर्कल्स टाइप्स के होते हैं। तो देखिए क्या कहता है कि the die is thrown once, what is the probability of getting A, मतलब ए आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो आइए हम इसके सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए फर्स्ट में आपके पास में जो नंबर ऑफ फेसेस हैं वो कितने हैं, तो नंबर ऑफ फेसेस आपके पास में है सिक्स। तो यहाँ पे लिखेंगे total number of faces, total number of faces आपके पास में है बच्चे सिक्स, और सिक्स में से भी कौन कौन से हैं वो लिख लीजिएगा, ए बी सी डी ई और ए। ये आपके पास में सिक्स फेसेस हैं। देखिए सभी इक्वली लाइकली आउटकम्स नहीं हैं, क्योंकि यहाँ पे ए जो है वो टू आउटकम्स हैं, बी सी डी और ई जो हैं वो इक्वली हैं, क्योंकि एक एक बार उनकी आउटकम्स दे रखी है। तो यहाँ पे देखिएगा the die is thrown once, what is the probability of getting A, यानी कि ए आने की प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है, तो लिखेंगे P E of getting A. तो अब यहाँ पे वही फार्मूला हमारा, number of possible outcomes upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स। तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स, तो ए के पॉसिबल आउटकम्स आपके पास में कितने हैं, ए हमारा दो बार है, जरूरी नहीं कि ये वाला ए आए या ये वाला ए आए, दोनों में से कौन सा भी आ सकता है। तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स आपके कितने हो जाएंगे टू, और टोटल आपके हो जाएंगे सिक्स, तो टू बाई सिक्स, तो हम डिडक्ट करते हैं वन बाई थ्री आपका आंसर आ जाएगा। इसी का सेकंड पॉइंट देखिएगा। सेकंड पॉइंट में कहता है कि डी आने की प्रोबेबिलिटी बताइए। तो डी यहाँ पे देखिएगा पॉसिबल आउटकम्स डी का कितना है, वन टाइम ही है। तो सेकंड पॉइंट में लिखेंगे हम प्रोबेबिलिटी, यानी कि PE of getting D, तो हमारा हो जाएगा वन बाय सिक्स, क्योंकि वन आपका डी वन टाइम आया हुआ है, तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम कितने हो जाएंगे वन, और टोटल आपके कितने हैं सिक्स, तो वन बाय सिक्स। तो इस तरीके से हर एक चीज़ का आपको पूछ सकता है, ए का पूछ सकता है, बी का पूछ सकता है, सी का पूछ सकता है, डी का पूछ सकता है, नोट डी का पूछ सकता है, नोट ई का पूछ सकता है। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को किसी प्रकार से पूछ सकता है। आई।
क्वेश्चन नंबर 20 में suppose you drop a die at random on the rectangular region in figure. आप क्या करते हैं कि आप एक डाई को ऊपर की साइड में थ्रो करते हैं और क्या कहता है कि उसको रेक्टेंगुलर रीजन के अंदर और प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि what is the probability that it will land inside the circle with diameter 1 metre, कि वो जो आपकी डिस्क है, डाई है, वो इस इनसाइड एरिया के अंदर आपकी आके गिरे, उसकी प्रोबेबिलिटी आपको बतानी है। तो हमेशा ध्यान रखना है ऐसे क्वेश्चंस जो पिछले क्वेश्चन आए से आए थे हमारे, उससे थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है ये, क्योंकि आप जिस चीज़ को आप इसके अंदर डालना चाहते हैं एरिया के अंदर आएगी तो हमें उस चीज़ का एरिया फाइंड आउट करना होगा। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास सॉल्यूशन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो आपके पास में दो चीज़ें यहाँ पे दे रखी हैं। एक तो आपके पास में रेक्टेंगुलर फिगर दे रखा है, जैसे मैं इसका नाम लिख देता हूँ ए बी सी और डी। ये हमारा एक रेक्टेंगुलर फिगर बना हुआ है जिसमें 3 मीटर इसकी लेंथ दे रखी है और 2 मीटर ब्रेथ दे रखी है, और इसी के अंदर एक सर्कल बना हुआ है जिसका डायमीटर कितना दे रखा है बच्चे, 1 मीटर। अब आपको क्या करना है कि आपकी जो डाई है वो इसके अंदर गिरेगी, इस एरिया के अंदर, उसकी प्रोबेबिलिटी बतानी है आपको। तो सबसे पहले आप एरिया निकालेंगे रेक्टेंगुलर का और फिर एरिया निकालेंगे आप कौन से का, जो सर्कल दिया हुआ है उसका। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लिखेंगे एरिया ऑफ रेक्टेंगल। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल का एरिया निकालने का फार्मूला होता है बच्चा length into breadth, length into breadth. तो 3 into two is equal to आ जाएगा हमारा 6 मीटर स्क्वायर। ये जो हमारा है वो आ जाएगा एरिया ऑफ रेक्टेंगुलर। और अब जो हमारे पास क्या है, सर्कल है, उस सर्कल का एरिया फाइंड आउट करेंगे हम, तो हम लिखेंगे एरिया ऑफ सर्कल। तो एरिया ऑफ सर्कल निकालेंगे तो एरिया ऑफ सर्कल का फार्मूला होता है बच्चों पाई आर स्क्वायर। तो पाई आर स्क्वायर, अब हम रेडियस निकालेंगे इसकी। हमारे पास में डायमीटर दिया हुआ है कितना है, 1 मीटर, और जो रेडियस होती है वो हमेशा डायमीटर की हाफ होती है। तो आप एक बार के लिए यहाँ पर निकाल लीजिएगा radius is equal to D by two, diameter by two, यानी कि वन बाई टू। तो आपका जो एरिया है वो आ जाएगा पाई आर स्क्वायर, यानी कि one by two into one by two. मैं पाई की वैल्यू पाई ही ले लेता हूँ, तो ये हो जाएगा पाई अपॉन में 4, और जो आपकी मीटर है वो मीटर स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, तो अब बच्चों क्या कहता है, ध्यान से समझना है। कहता है कि आपका इसका आपके पास में एरिया आ चुका है और इसका आपके पास में एरिया आ चुका है, वो डाई लाई कहाँ पे करेगी, इस एरिया के अंदर करेगी। तो पॉसिबिलिटीज क्या होगी, यानी कि इसका एरिया, और टोटल पॉसिबिलिटीज क्या होगी, यानी कि इस रेक्टेंगुलर का एरिया। तो हम लिखेंगे यहाँ पे PE It will land inside the circle, यहाँ पे ये लिखेंगे PE the die will land inside the circle. तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स, तो नंबर ऑफ पॉसिबल आउटकम्स का मतलब इसका एरिया यानी कि सर्कल का एरिया, और टोटल आउटकम्स का मतलब इससे रेक्टेंगुलर का एरिया। तो फार्मूला हमारा है number of possible outcomes, number of possible outcomes और अपॉन में टोटल आउटकम्स। तो अब हम क्या करेंगे, हमारा पॉसिबल आउटकम्स का जो एरिया हमारा निकला है वो लिखेंगे हम। तो हमारा एरिया आया है पाई अपॉन में फोर, और इसी के बाई में लिख दो और चाहे यहाँ पे डिवाइड में लिख दीजिए, तो वो कितना आ जाएगा सिक्स मीटर स्क्वायर, तो सिक्स। तो अब यहाँ पे देखिएगा पाई अपॉन में four multiply one by one, six by one है तो वन बाई सिक्स, यानी कि पाई अपॉन में ट्वेंटी फोर। तो पाई अपॉन में ट्वेंटी फोर इसका जो है वो आंसर आ जाएगा।